नमस्कार, मैं हूं प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं J Bharat News. अभी हमारी मौजूदगी सुल्तानपुर जिले के जगदीशपुर विधानसभा में है। आप देख सकते हैं हमारे जो सामने है ये केले की खेती हो रही है। आपको बता दूं कि आजकल जो किसान है बहुत परेशान है, हताश है। उनकी जो लागत मूल्य होती है जो भी करते हैं वो भी नहीं निकल पाती है। लेकिन आज हमें एक ऐसे किसान मिले हैं, आप देख सकते हैं काफ़ी मुनाफा भी कमाते हैं। आपको ये पूरे डिटेल में बताएंगे किस तरह से शुरू से खेती होती है और किस किस तरह की सावधानियां आपको बरतनी पड़ेगी और कितना मुनाफा होगा और कितना आप सावधानियां रख करके मुनाफा कमा सकते हैं। हमारे साथ किसान हैं, हम उनसे बातचीत करने करते हैं। आपका सबसे पहले हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है अंकल जी। आप ये बताइए, ये शुरू से आप हमको बताइए किस तरह की ये खेती है, आपने कैसे शुरुआत करी?
पहले हम धान और गेहूँ की खेती करते थे तो उस समय नुकसान बहुत होता था। नुकसान मतलब फ़ायदा कुछ नहीं निकलता था, आर्थिक स्थिति बड़ी ख़राब रहती थी। तब मैंने पकड़ा गन्ना की खेती, तो गन्ने की खेती से कुछ सुधार हुआ। उसके बाद में कहा ऐसे काम नहीं चलेगा, तो फिर हमने केले की खेती पकड़ी। तो केले की खेती से हमें कुछ लगा कि हाँ, इससे हमारी स्थिति कुछ सुधर सकती है, कुछ नहीं तो हम अगर हम एक एकड़ भी लगाएँ तब भी हम तीन लाख रुपए बचा सकते हैं।
एक एकड़ में तीन लाख रुपए बचाया जा सकता है।
जी।
अच्छा, इसकी विधि क्या होगी? अगर जैसे कोई नया किसान है, कोई धान और गेहूं की फसल करता है, काटता है, तो अगर इसे शुरू से करे तो उसे क्या कहना चाहेंगे, कैसे बताएंगे विधि?
इसके लिए सबसे पहली बात तो हमें खेत का चुनाव करना चाहिए जिसमें पानी ना लगता हो, पानी बाहर से ना आए, उसमें जल भराव ना हो और उसी की तैयारी हमें अब मई से कर करनी पड़ती। खेत की तैयारी, जुताई है, उसकी जुताई भली प्रकार से कर देते, उसमें घास नहीं होनी चाहिए किसी प्रकार की, यानी खेत एकदम साफ़ होना चाहिए, क्योंकि अगर घास रहेगी तो केले की फ़सल नहीं हो सकती।
और इसके आगे क्या करेंगे फिर?
फिर हम इसको पौधे की रोपाई जो है पच्चीस जून से, यानी बरसात होने यानी पहले सप्ताह में, जून के आखिरी सप्ताह और जुलाई के पहले सप्ताह में कर देते हैं। और इसे हम छः बाई छः की साढ़े पाँच बाई छः या छः बाई छः पर लगाते हैं। और पौधा हम जो है मिट्टी वाला भी खरीद सकते हैं, कोकोपीट वाला भी खरीद सकते हैं। मिट्टी वाला हमारा जो है पौधा एक रुपये सस्ता पड़ता है और अगर इकट्ठा मिल गया तो आपको चौदह रुपये में रुपये में भी मिल सकता है मिट्टी वाला पौधा।
अच्छा, ये पौधे कहाँ से लेते होंगे?
ये तो नर्सरियाँ लगी हैं, बड़ी बड़ी नर्सरियाँ लगी हैं, आपके गोंडा में भी है, जौनपुर में भी है और यहाँ सोहावल फैज़ाबाद में भी लगी हैं। सोहावल सोहावल में तो कम से कम तीन नर्सरियाँ हैं। हाँ।
इसके बाद जैसे कि आप बता रहे तो कुछ सब्सिडी भी मिलती है कुछ इस तरह की,
हाँ, इसमें दस रुपये सब्सिडी मिलती है।
उसका प्रोसेस बताइए थोड़ा दर्शकों को।
उसका प्रोसेस, आप पौधा जहाँ से ख़रीदते हैं वहाँ की पक्की रसीद होनी चाहिए और आपका आधार कार्ड और पासबुक यानी खाता संख्या, ये आपका जिला उद्यान विभाग में जमा होना चाहिए। आपको पहले रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, उसके बाद चार पाँच महीने बाद आपकी सब्सिडी आपके खाते में आ जाएगी।
फिर वहाँ जाके प्रोसेस पूरा करके वो अपनी सब्सिडी ले सकते हैं।
नहीं, आपके खाते में आपको नहीं जाना है, आपके पैसा आपके खाते में आ जाए, खाली एक बार आपको जमा करना पड़ेगा बस उद्यान विभाग में, जिला उद्यान विभाग में।
अच्छा, मैंने पौधा लगा दिया, फसल उसल की तैयारी कैसे करनी होती है, फिर काटेंगे कैसे उसको?
फसल इसको जब हम जून में लगा देते हैं तो हम एक एक महीने पर डाई यूरिया पोटास डालते हैं, यानी 25 से 30 दिन के अंदर पे हमारी खुराक पौधे को मिल जानी चाहिए। उसमें जिंक है और हमारी जो सूक्ष्म पोषक तत्व है, इनके सब चीज़ें होती हैं, गंधक है और ये सारी चीज़ें आपको उचित मात्रा में डालनी चाहिए। अगर आप इसको, इसके लिए आपको जानकारी पूरा करना पड़ता है कि प्रति पौधे के हिसाब से क्या देना है।
जैसे आपको तो आइडिया होगा थोड़ा सा,
हाँ, हमें आइडिया है, आइडिया है। आइडिया का मतलब यह कि अगर हमारा ये पौधे हम जुलाई में लगाए हैं तो कम से कम दस ग्राम डाई और पाँच ग्राम यूरिया और दस ग्राम पोटास इसको पहले हम देते हैं। उसके बाद धीरे धीरे मात्रा हमारी बढ़ती जाती है, दस से बीस ग्राम होती है प्रति पौधे के हिसाब से, फिर बीस बीस ग्राम हम देते हैं।
मतलब 20 ग्राम औसतन 20 ग्राम दे सकते हैं।
हाँ हाँ, बीस ग्राम औसतन, यानी डी ए पी बीस ग्राम, दस ग्राम यूरिया, यूरिया की मात्रा कम डालते हैं, बहुत नहीं डालते, उसके बाद में बढ़ाते हैं, और पोटास, और इसे हम अक्टूबर तक डालते हैं। और ठंडी में हमें पाला से बचाव के लिए पाला की दवा डालनी पड़ी, जैसे डाइथेनम पैंतालीस है, सल्फर है, ये सब डालते हैं। सस्ती दवाएँ होती हैं और दवाएँ तो बहुत आती महँगी महँगी, लेकिन हमें सस्ती दवा अगर डालेंगे तो हमें फ़ायदा ज़्यादा होगा, नहीं तो हमारा नुकसान लागत खर्चा बढ़ जाएगी तो नुकसान ज़्यादा होगा, फिर फ़ायदा कम होगा।
अच्छा, आप कब तैयार हो जाएगी ये फसल लगभग लगभग?
ये करीब चौदह महीने में तैयार होती है।
अच्छा, ये महीना कौन सा होगा?
जी। जैसे मान लीजिए हम जून में लगाए या जुलाई के पहले सप्ताह में, तो हमारा सितंबर के लास्ट तक हमारी फसल पूरी कट कर ख़त्म हो जाती है।
अच्छा, इसका लगाने का भी महीना होता होगा, किस महीने में लगाना है?
जी जी, जू, जून का आखिरी सप्ताह, जुलाई का प्रथम सप्ताह।
अच्छा, जून जुलाई में ही लगा देना है आपको।
हम्म, जुलाई में पहले स, यानी दस जुलाई के बाद नहीं लगाएंगे, क्योंकि अगर दस जुलाई के बाद लगाए तो हमारा बरसात में पौधा पड़ जाएगा। बरसात में पौधा पड़ने की वजह से आपका पौधा गलने लगता है, तैयार नहीं हो पाएगा।
अच्छा, अब जैसे कि हमारी फसल भी तैयार हो गई लगभग लगभग चौदह महीने में, फिर इसको बेचेंगे कैसे, क्या प्रोसेस होता होगा?
इसे हम बड़ी बड़ी मंडियाँ जो हैं वहाँ जाते हैं, नहीं वहाँ व्यापारी हैं जो अड़तिया लोग हैं उनसे संपर्क करते हैं, तो हमारा पौधा आकर वो खेतों से उठा ले जाते हैं, वही फैजाबाद मंडी रेट पर।
अच्छा अच्छा।
हाँ, जो रेट मंडी में होता है, जैसे मान लीजिए बारह रुपये मंडी में है तो तुम्हारा पौधा बारह रुपये यहीं पर चला जाता है।
अच्छा, जो एक एकड़ में जो फसल होती होगी कितने कितना होती होगी आइडिया?
करीब अब पच्चीस, मान लीजिए एक एक पौधा पच्चीस किलो का आपका पच्चीस से तीस किलो आ रहा है तो लगा लीजिए करीब हाँ एक बीघे में करीब सौ कुंटल करीब होता है।
सौ कुंटल। लागत कितनी आती होगी एक एकड़ में?
एक एकड़ में लागत करीब वही आ जाएगा एक लाख।
एक एकड़ में लागत एक लाख, मुनाफा कितना हो सकता है?
हाँ। अब मुनाफा वही तीन लाख रुपए निकलेंगे, यानी चार रुपए में एक रुपये आपका लग जाएगा।
करीब आप दो लाख रुपए बचा बचा तीन लाख रुपए बचा सकते हैं अगर।
हाँ, तीन लाख में तो दाग नहीं लगना है।
अच्छा, और कुछ किसानों को बताना चाहते हो जो
हम्म। देखिए के जो केले की खेती, जो नए किसान हैं, इनको केले की खेती अगर करना चाहते हैं तो आराम से कर सकते हैं और फ़ायदे का सौदा है और खेती में तो फ़ायदा भी नहीं है।
जो नए किसान हैं? अच्छा अच्छा, एक बात बताइए, जैसे कि और जो फसलें होती हैं यहाँ पे आपने सुरक्षा का कैसे चाक चौबंद किया है, कैसे जैसे कि आजकल सांड है, नील गाय है, सब खेतों में घुस आते हैं, किस तरह की सुरक्षा करते हैं आप?
हम्म। इसके लिए हम तार लगाए हैं, कटीले तार, उसके बाद जाल लगाया है, ऊपर से झटका मशीन लगाया है बिजली के, जिससे कि हमारी नील गाय ना जाए, नहीं तो नील गाय हलकर सब खा लेती हैं। अगर अगर बिजली नहीं रहती तब भी हल जाती है।
अच्छा अच्छा
हम बड़े कटीले तार लगाए लेकिन कूद जाती है। और जानवर भी, जानवर से भी सुरक्षा होती है।
अच्छा अच्छा, क्या भैया कुछ कह रहे थे? क्या भैया आप क्या कर रहे हैं?
यहाँ पर जानवर की ज़्यादा हैवारी यह है कि परेशान करते हैं फसल को, वहाँ लगाना पड़ता है और जहाँ नहीं है वहाँ कुछ भी नहीं लगाना, एकदम सुरक्षित ऐसे खुला में रहेगा तभी पैदा होगा।
अच्छा, इस विधानसभा क्षेत्र का क्या हाल है, मतलब कि किस तरह की परेशानी?
हाँ। यहाँ तो बहुत जानवर हैं भैया, जंगली जानवर जैसे नीलगाय हैं और गाय हैं, यही सब हैं, परेशान बहुत करते हैं। हमारे यहाँ ग्राम सभा में कम से कम सौ जानवर खुला एकदम चर रहे हैं कि धान गेहूँ सब बेकार कर दे रहे हैं। इसमें तार न लगा रहे तो इसमें भी हल्के नुकसान करते हैं, पेड़ तोड़ डालते हैं, पाली पाती तोड़ लेते हैं, यही है। और फल हो जाए फल काट लेते हैं।
अच्छा अच्छा अंकल जी एक बात और बताइए, जैसे कि कभी आपने बताया था कि जैसे कि नुकसान भी आपको पहले साल हुआ था, मतलब किस वजह से हुआ था, थोड़ा डिटेल में बताइए।
देखिए, उसमें हमने कोई दवा नहीं डाल पाए थे, समय से खाद भी नहीं डाला था कोई, और जानकारी थी नहीं, इसीलिए नुकसान हुआ था।
तो आप देख सकते हैं ये केले की खेती है, इसकी विधि आपको बताई गई। अगर आप भी केले की खेती कर सक करते हैं तो ये अगर आप एक रुपये लगाते हैं तो आपको चार रुपये मिलेगा, यानी कि तीन रुपये का मुनाफा होगा। शायद ही ऐसा कोई बिजनेस हो, ऐसी कोई खेती हो जो इसमें मिलता हो। आप भी अगर ये करना चाहते हैं तो इसकी तैयारियां जो है पूरा वीडियो का अंत तक देखिए और समझिए किस तरह से जो केले की खेती की जाती है। प्रमोद गुप्ता, जय भारत।